हेलो दोस्तों, welcome to study with Hussain. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फीमेल के external and internal genital organ की Anatomy के बारे में। ओके, सबसे पहले यहाँ पर हम Anatomy जानना बहुत ज़रूरी होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम female external and internal genital organ की बात करेंगे। तो ये फर्स्ट वीडियो, फर्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे External genital organ के बारे में। सबसे पहले जो इंटरनल जेनाइटल organ की वीडियो होगी वो सेकंड पार्ट में हम बताएंगे। तो फर्स्ट में जो हम बात करेंगे वो External genital organ के बारे में बात करेंगे। ओके, और उससे पहले यहाँ पर हम देखिए देख लेते हैं डायग्राम में, ये जो होता है सुपरफिशियली जो ये पार्ट होता है ना, ये इतना जो पार्ट होता है यहाँ पर हम देख सकते हैं, ये इतना जो पार्ट होता है यहाँ पर कौन कौन सा क्या होता है ये सब हम आपको दिखाएंगे, डायग्राम बनाकर हम आपको दिखाएंगे। यहाँ आप ऐसे ही देख लीजिए कि इतना जो पार्ट होता है ये जो होता है इसको हम बोलते हैं External genital organ. ओके, तो ये External genitalia होते हैं फीमेल के। तो यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले External genitalia के बारे में, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले हम जेनाइटल External genital के डायग्राम के थ्रू हम यहाँ पर बात करते हैं। उससे पहले हम यहाँ पर कुछ मेन टॉपिक के बारे में बात कर लेते हैं, जिसमें होमोलोगस स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे, यानी कि मेल के और फीमेल के होमोलोगस स्ट्रक्चर की बात करेंगे। होमोलोगस स्ट्रक्चर की बात करेंगे जिसमें फीमेल के और मेल के होमोलोगस स्ट्रक्चर कौन से होते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए Labia minora होती है, Labia minora. यहाँ पर मेल की अगर बात करें, फीमेल में जो होता है Labia minora होता है, और अगर मेल में हम बात करें तो मेल में होता है स्क्रूटम, स्क्रूटम पहला। दूसरा होता यहाँ पर दूसरा जो होता है Labia minora होता है। ओके, Labia minora जो इंटरनल थोड़ा सा स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पर जो मेल के अंदर होता है वो वेंट्रल एस्पेक्ट ऑफ पेनिस होता है, वो वेंट्रल एस्पेक्ट ऑफ पेनिस। तीसरा जो आता है इसका वो आता है Clitoris, Clitoris फीमेल के अंदर, और मेल के अंदर आता है ग्लैंड्स या पेनिस, ग्लैंड्स या पेनिस। इसको हम डायग्राम के थ्रू आगे समझेंगे। यहाँ पर अगर इसके एम्ब्रायोलॉजिकल डेवलपमेंट की बात करें, जो एम्ब्रायोलॉजिकल डेवलपमेंट होता है इसके अगर एम्ब्रायोलॉजिकल डेवलपमेंट की बात करें फीमेल के अंदर, तो कौन-कौन से डेरिवेटिव होते हैं और कौन से स्ट्रक्चर होते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे Embryological development, embryological development की अगर यहाँ पर हम बात करें तो इसमें हम देखेंगे सबसे पहला लेबिया मेजोरा जो है वो कहाँ से आता है, डेरिवेटिव कहाँ से होता है। यहाँ पर देखेंगे स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर और डेरिवेटिव, डेरिवेटिव फॉर्म। तो यहाँ पर लेबिया मेजोरा जो आता है वो जेनाइटल स्वेलिंग से आता है फीमेल के अंदर, जेनाइटल स्वेलिंग जो इंट्रा यूटेराइन लाइफ में होता है, इंटर यूटेराइन में जो होता है। Labia minora जो बनता है वो बनता है जेनाइटल फोल्ड से, जब जेनाइटल organ फोल्ड होते हैं उससे बनता है। तो Clitoris होता है, Clitoris ये बनता है जेनाइटल ट्यूबुलर से, जेनाइटल ट्यूबरल से। ओके, ये तो ये होगा एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट। दूसरा होमोलोगस स्ट्रक्चर मेल फीमेल के अंदर, मेल के अंदर। अब हम बात करेंगे यहाँ पर External genital organ के सुपरफिशियल जो पार्ट होते हैं। यहाँ पर डायग्राम के थ्रू हम समझेंगे। देखिए डायग्राम के थ्रू हम बहुत अच्छे से समझेंगे। यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए ये जो पोजीशन होती है यहाँ पर एनस होती है, इस पोजीशन को हम बोलते हैं lithotomy position. Okay, lithotomy position हम इसको बोलते हैं। ये यहाँ पर हम लिख लेते हैं, ये होती है position lithotomy position. Okay, lithotomy position. Okay, ये लिथोटोमी पोजीशन में होती है। अब यहाँ पर एक्सटर्नल और इंटरनल जेनिटल organ की हम बात करेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे ये जो होता है ये होता है एक्सटर्नल जेनिटल, जिसको हम बोलते हैं ये लेबिया मेजोरा। ओके, ये होता है लेबिया मेजोरा, ये आउटर लिप्स की तरह होता है, जो हमारे लिप्स होते हैं उसकी तरह होता है। ओके, दूसरा होता है Labia minora, यहाँ पर ये Labia minora होता है, जो लिप्स होते हैं बाहर के, जो लेबिया मेजोरा होता है उसके जस्ट इनसाइड होता है Labia minora.
Labia minora. Okay, अब इसके अंदर जो आते हैं, यहाँ पर देखिए इसके अंदर जो स्ट्रक्चर आते हैं, ये तो होता है एनस। ओके, एनस। यहाँ पर थोड़ी ऊपर होता है वेजाइनल ऑफिस या vaginal opening, vaginal opening. Just इसके थोड़ा सा ऊपर होता है यूरेथ्रल ओपनिंग, यहाँ पर लिख लेते हैं यूरेथ्रल ओपनिंग। और जस्ट इसके ऊपर यहाँ पर होता है छोटा सा, यहाँ पर होता है Clitoris. ओके, ये ग्लैंड्स होती है यहाँ पर Clitoris. ओके, तो ये हो गया आपका External genital organ का। जो एक्सटर्नल जेनाइटल ये होते, होते हैं vaginal opening, labia majora, anus, urethral opening, labia minora. Okay, और ये होता है Clitoris, Clitoris. और ये जो एरिया होता है, ये ऊपर का जो एरिया होता है जहाँ पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, इसको हम बोलते हैं मॉन्स प्यूबिक। ये मॉन्स प्यूबिक एरिया होता है। ओके, अब यहाँ पर, अब यहाँ पर एक स्ट्रक्चर रह जाता है, यहाँ पर जो होती है Bartholin gland's होती हैं, ये दो तीन यहाँ पर Bartholin gland's होती हैं। ओके, अब ये Bartholin gland's की डक्ट होती है, ये जो, अ, Bartholin gland's की यहाँ पर हम डक्ट बनाते हैं, देखिए यहाँ पर हम ये थोड़ी सी डक्ट बनाते हैं, ये इस कलर में बर्थोलिन की डक्ट। ओके, ये जो ग्रीन कलर में है ये है बर्थोलिन ग्लैंड। ओके, और ये जो है ये वाला एरिया, ये बर्थोलिन डक्ट। ओके, लिख लीजिए आप बर्थोलिन डक्ट। ओके, ये दोनों Labia मेजोरा और Labia minora के बीच में लोकेटेड होती हैं। इनका जो मेन काम होता है ना, मेन जो इनका काम होता है, ये आपको यहाँ पर लिख लेते हैं, ये हमको जो प्रोवाइड कराती हैं, ये produce the mucus during sexual intercourse. Sexual intercourse के दौरान ये म्यूकस को प्रोड्यूस कराती हैं, जो लुब्रिकेट करता है, जो वेजाइनल जो ऑफिस होता है उसको लुब्रिकेट करता है। ओके, और जो ये बर्थोलिन डक्ट होती है ना, ये बर्थोलिन डक्ट में के जो अंदर एपिथेलियम होता है, यहाँ पर जो एपिथेलियम होता है इसका बना हुआ होता है कोलुमनार एपिथेलियम, जिसको हम यहाँ पर बोलते हैं columnar epithelium, columnar एपिथेलियम, ये होता है कोलुमनार एपिथेलियम। जो बर्थोलिन जो डक्ट होती है, ये Bartholin gland's हो गई, Bartholin gland's से डक्ट निकलती हैं, उस डक्ट के अंदर जो प्रेजेंट होता है एपिथेलियल, उसको हम बोलते हैं कोलुमनार एपिथेलियम। सो ये था External genitalia organ के, जो External genitelia organ जो फीमेल के होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। ओके, एक बार हम ओरिजिनल डायग्राम में हम इसको देख लेते हैं। यहाँ पे हम देखिए दोबारा इसको हम यहाँ पर देखते हैं ओरिजिनल डायग्राम में। देखिए ये जो होता है ये एनस होता है। ओके, ये जो होता है आपका ये जिसको हम बोलते हैं Labia minora. ओके, ये जो होता है Labia minora होता है, Labia minora. और ये जो इंटरनल लिप्स हैं इसको Labia minora बोलते हैं, माइनोरा बोलते हैं। ये जो होता है ये वाला, इसको हम बोलते हैं वेजाइनल ऑफिस। यहाँ पर होता है यूरेथ्रा, यूरेथ्रा। ये होता है Clitoris, Clitoris. और ये जो एरिया होता है इतना, ये इसको हम बोलते हैं मोन्स प्यूबिक। ओके, जहाँ पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर ये दिख रहे होंगे आपको, ये होता है। ओके, अब जो Bartholin gland's होती है, जो Bartholin gland's यहाँ पर होती हैं, यहाँ पर ये Bartholin gland's, और Bartholin ग्लैंड से डक्ट निकलती है, वो हमको दिखाई नहीं देती हैं, ऐसे स्ट्रक्चर में भी दिखाई नहीं दे रही, बहुत छोटी होती हैं, ये होती हैं Bartholin gland's. ओके, तो ये हो गए external genitalia organ. Okay, so thank you for watching. Video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इसके अगले नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे बहुत ही डीपली तरीके से इंटरनल जेनाइटल organ के फीमेल का जो इंटरनल जेनाइटल सिस्टम होता है, डायग्राम के थ्रू भी बताएंगे, और जो ओरिजिनल डायग्राम होता है उसको भी हम बताएंगे। Okay, so thank you for watching. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से नॉलेजेबल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। So thank you for watching.